Hello commandos, welcome to Biomentors Classes Online. I am doctor Geetendra Singh. तो चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं हम human reproduction में। तो हम एक बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं human reproduction, जिस पर एग्जाम में कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैंने पहले भी आपसे कहा है कि NEET में कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि क्वेश्चन पेपर बने और human reproduction के कम से कम दो से तीन क्वेश्चन उसके अंदर ना पूछे गए हों। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर में से बेटा एक है। ठीक है, तो अभी तक क्या देखा बेटा हमने, अभी तक हमने देखा इसमें कि जो male reproductive system है उसमें टेस्टिकल्स किस तरह के होते हैं, टेस्टिकल से जुड़ी हुई डक्ट के बारे में बात किया हमने। हमने देखा कि सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं, सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल रेटे टेस्टिस से जुड़े होते हैं, रेटे टेस्टिस जो है वासा इफ्रेंशिया जुड़े होते हैं, वासा इफ्रेंशिया एपिडाइमिस के हेड में जाके खुलता है, ठीक है ना। फिर एपिडाइमिस जो है वो किसमें टर्मिनेट होता है, वो उसका एपिडाइमिस का आखिरी हिस्सा जो है वास डिफरेंस में कन्वर्ट होता है। वास डिफरेंस जो है वो एब्डोमेन की ओर मूव करती है उठ के। फिर वास डिफरेंस जो है वो सेमाइनल वेसिकल की डक्ट से फ्यूज करती है, इजेकुलेटरी डक्ट बनता है, और इजेकुलेटरी डक्ट जो है वो urethra में जाकर खुलती है। क्लियर? तो हमने जो है वो प्रोस्टेट ग्लैंड क्या होती है, सेमाइनीफेरस जो है वो ट्यूब्यूल्स क्या होते हैं, सेमाइनल वेसिकल्स क्या होता है, वास डिफरेंस क्या होता है, वासा इफ्रेंशिया क्या होता है, रेटे टेस्टिस क्या होता है, ठीक है, सर्टोली सेल्स क्या होती है, क्लियर, ठीक है, स्पर्मेटोगोनिया सेल्स क्या होती है, लीडिक सेल्स क्या होती है। बार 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 मैंने आपको ये चीजें रिकॉल कराई है ताकि दिमाग में सेट हो जाए आपके और कभी आप गलती ना करें इस, इस पोर्शन में। ठीक है, कि आपने देखा होगा कि जो human reproduction का जो बुकलेट है उसमें आपने क्वेश्चन देखे बेटा, तो उसमें जो डायग्राम वाले क्वेश्चन है बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, most of the question exam के उसके अंदर, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि इस चैप्टर का अच्छा खासा लेवल एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए, तो डिस्क्लेमर मैं आपको फिर से याद दिला दूं बेटा कि this chapter is having, uh, जो है वो डिटेल इंफॉर्मेशन हम about the human reproduction system के, तो बी सीरियस, ठीक है, और जो भी कमेंट करें सोच समझ के करें, ठीक है। चलिए, तो अब देखिए हम मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में जो है क्या-क्या देख चुके हैं। हम मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में देख चुके हैं कि प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन जो है वो टेस्टिस, उसको हम देख चुके हैं। हम जो है वो इसके अलावा क्या देख चुके हैं, जितनी भी डक्ट यहां पर इन्वॉल्व थी उन डक्ट को हम कहां से शुरू करते हैं, हम सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल से शुरुआत करते हैं इसकी, रेटे टेस्टिस, वासा एफरेंशिया, एपिडाइमिस के वास डिफरेंस के ejaculatory duct, duct of prostate gland के सबको जोड़ लिया हमने urethra. तो ये सारी डक्ट के बारे में हमने ऑलमोस्ट बात किया कि urethra के बारे में पढ़ना अभी बाकी है, ठीक है। फिर हमने क्या देखा, हमने देखा कि एसोसिएटेड ग्लैंड्स के क्या ग्लैंड्स एसोसिएटेड थी इसमें, तो मैंने सेमाइनल वेसिकल के बारे में बात किया, मैंने आपको के मैंने आपको बताया किसके सेमाइनल वेसिकल के बारे में बताया, मैंने आपको प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में बताया, मैंने आपको वल्वो यूरेथ्रल ग्लैंड के बारे में बताया, ठीक है। तो हम देख चुके हैं प्रोस्टेट ग्लैंड देख चुके हैं हम, सेमाइनल वेसिकल देख चुके हैं यहाँ पे हम, ठीक है ना।
टेस्टिकल्स हम देख चुके हैं अच्छे से के, scrotum के बारे में हम पढ़ चुके हैं के, और जो urethra है, urethra is the last part है, urethra वो हिस्सा है जहां पर जो है लेफ्ट और राइट से आई हुई इजेकुलेटरी डक्ट ओपन होती है। याद रखिएगा इजेकुलेटरी डक्ट संख्या में दो होती है, जो एक सिंगल urethra में ओपन होती है, जो एक सिंगल urethra में ओपन होती है, ठीक है। और urethra बेसिकली किसकी ओपनिंग होता है? Urethra बेसिकली ओपनिंग होता है यूरिनरी ब्लेडर की ओपनिंग होता है, ठीक है। फिर जो penis है वो that is the male external genitalia, जो इंसेमिनेशन में हेल्प करता है, ठीक है, क्लियर। चलिए आपके लिए क्वेश्चन है, आप बताएंगे मुझे, मैं यहां पर लेवल कर रहा हूं, ए कौन सा ग्लैंड है और ये बी कौन सा ग्लैंड है, ठीक है, ठीक है। और ये, ये सी ट्यूब दिखाई पड़ रहा है, ये क्या है, ठीक है, ठीक है। ए बी और सी बताइए कि क्या है, ठीक है। Identify the structure A B and C, ठीक है। ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है, ये आप मुझे बतलाएंगे, क्लियर, ठीक है। थोड़ा इन्वॉल्व होइए बेटा, एक्टिव रहिए ताकि हमें लगे कि आप सीख रहे हैं चीजों को। चलिए देन हमने देखा बेटा कि बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड को हम काउपर ग्लैंड भी कहते हैं, मेल में हमको देखने मिलती है के। और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड का सिक्रेशन जो होता है वो क्या काम करता है कि जो urethra के अंदर जो यूरिन का जो पास होता है, जनरली urethra से यूरिन पास होता है, तो यूरिन के कारण जो एसिडिक पीएच होता है उसको वो न्यूट्रलाइज करता है और साथ में वो penis को लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है, urethra को, को जो है वो इस जो लुब्रिकेट करता है ताकि सीमेन आसानी से उससे पास हो सके, ठीक है। फिर मैंने आपसे क्वेश्चन किया था कि seminal plasma in human male is rich in के जो है ह्यूमन मेल में सेमाइनल प्लाज्मा क्या होता है, तो मैंने आपको बताया था कि तीन ग्लैंड, सेमाइनल वेसिकल की बात करें हम, प्रोस्टेट ग्लैंड की बात करें हम और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड की बात करें, तीनों के सीक्रेशन को मिलाकर हम सेमाइनल प्लाज्मा कहते हैं। क्या बोलते हैं? सेमाइनल प्लाज्मा कहते हैं, ठीक है। सेमाइनल प्लाज्मा सीमेन का अप टू 90 से 95% होता है, ठीक है। ऐसा मानते हैं कि जो सीमेन होता है उसमें sperm की क्वांटिटी 5 से लेकर 10 पर, मैक्सिमम 10% होती है, मिनिमम 5% जो है वो sperm कंट्रीब्यूट करता है, स्पर्मेटोजोआ कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। 90 से 95% क्या होता है, वो होता है सेमाइनल प्लाज्मा होता है, जो तीन ग्लैंड का सीक्रेशन होता है, सेमाइनल वेसिकल्स, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड के। और इसमें क्या मिलता है आपको, फ्रक्टोज मिलता है, कैल्शियम मिलता है, ठीक है। और फ्रक्टोज क्यों इंपॉर्टेंट होता है, ये स्पर्मेटोजोआ का नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। जो sperm होते हैं उनको फूड चाहिए होता है, ग्रो कर, उनको मूवमेंट के लिए एनर्जी चाहिए होती है, वो एनर्जी जो है वो फ्रक्टोज प्रोवाइड करता है। और कैल्शियम जो होता है वो सीमेन को जमने में हेल्प करता है, उसको जो है कोगुलेट होने में हेल्प करता है, ठीक है। चलिए, तो ऑलमोस्ट हमने प्रोस्टेट ग्लैंड संख्या में एक होती है, मैंने बताया था आपको के सेमाइनल वेसिकल संख्या में दो होते हैं के। फिर मैंने कहा था बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड वो भी संख्या में दो होती है, ठीक है। फिर हमने देखा था देखिए वास डिफरेंस जो होता है ये बाकायदा जो है वो एब्डोमेन में आता है और ब्लेडर के पास से एक लूप बनाता हुआ फिर जो है urethra में जाकर वो ओपन होता है, ठीक, इजेकुलेटरी डक्ट में कन्वर्ट होता है और फिर urethra में जाकर वो ओपन होता है, ठीक है, क्लियर। अब देखिए मेल और फीमेल की urethra में फर्क होता है कि सुनिएगा बात ध्यान के, मेल और फीमेल की urethra में फर्क होता है। फीमेल में urethra जो है वो काफी छोटी होती है और इसीलिए आपको क्लियर कर के फीमेल में urethra जो है काफी छोटी होती है, तो इसीलिए जो कई बार होता है ना, कई बार कोई पेशेंट जब हॉस्पिटल में एडमिट होता है ना, तो उसको क्या होता है, उसको हमें जो है वो पेशाब की नली लगानी पड़ती थी भाई, ताकि हमको जो है वो इसको हमको जो है वो, अ, यूरिन के लिए हमको ट्यूब लगाना पड़ता है, हमें कैथेटर, यूरिनरी कैथेटर बोलते हैं उसको, कैथेटर लगाना पड़ता है, जिससे कि उसका जो भी यूरिन का, अ, जो रिलीज होता है वो बेसिकली एक थैली के अंदर जो है वो इकट्ठा कर सके। आपने कई बार सोचा होगा कि ऐसा क्यों करते हैं, हॉस्पिटल में पहुँचने के साथ तुरंत ही वो थैली के में यूरिन को इकट्ठा करने लगते हैं। वो इसलिए करते हैं कि जितना आपको जो बो-, जो बोतल लगी होती है व्यक्ति को, जो बोतल लगाए होते हैं, जो फ्लूइड चढ़ा रहे होते हैं, वो कितना फ्लूइड चढ़ाया है और कितना बॉडी से बाहर निकला है उसको मेजर करना होता है, यानी बॉडी का फ्लूइड वॉल्यूम मेंटेन रखने के लिए। तो आप देखेंगे कभी कि नर्स जब भी राउंड पे आती है तो वो, वो देखती है कि यूरिन का बैग देखती है कितना भरा हुआ है, उसकी रीडिंग को वो नोट कर लेती है। तो होता ही है कि एक तरफ से आपको जो हॉस्पिटल में जो पेशेंट है उसको फ्लूइड दे रहे होते हैं और उसके अलावा दूसरी तरफ से जो है वो व्यक्ति यूरिन भी पास कर रहा होता है, तो वो कितना फ्लूइड है, कितना बॉडी के अंदर रिटर्न है, कितना बाहर एक्सक्रीट हो गया, उसका, उसके रेशियो को वो मेंटेन करते हैं। उसे बोलते हैं हम लोग यूरिनरी आउटपुट को मेजर करना। हम बोलते हैं उसे कि कितना यूरिनरी आउटपुट है, वो भी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि उससे ये मालूम चलता है किडनी प्रॉपर फंक्शन कर रही है या नहीं कर रही है। यदि यूरिनरी आउटपुट प्रॉपर नहीं होता है, मतलब किडनी शट ऑफ की कंडीशन में और फ्लूइड बॉडी में इकट्ठा होने पर जो है वो, अ, ब्लड वॉल्यूम बढ़ सकता है और हार्ट के लिए दिक्कत हो सकती है। तो इसके बड़े सारे पैरामीटर होते हैं। तो कभी आप गौर कीजिएगा कि urethra में जो है वो जब कभी यूरिनरी कैथेटर लगाते हैं तो फीमेल्स को लगाना काफी आसान होता है, फीमेल्स को लगाना काफी आसान होता है, मेल को लगाना जो है वो थोड़ा सा ट्रिकी होता है, थोड़ा सा उसमें एफर्ट लगता है, ठीक है, क्योंकि मेल का urethra काफी लंबा होता है as compare to female urethra, ठीक है। इसीलिए एक चीज और भी है कि, कि जो कि urethra काफी छोटा है और उसके स्फिंक्टर भी जो है वो उतने प्रोमिनेंट नहीं होते हैं फीमेल्स में एज कंपेयर टू मेल, तो इसलिए फीमेल्स की जो यूरिनरी रिटेंशन की क्षमता है कि यानी यूरिन को रोकने की क्षमता है, यानी ब्लेडर में मान लीजिए इंपल्स बना के यूरिन पास करना है तो फीमेल्स की यूरिन को रोकने की क्षमता जो है एज कंपेयर टू मेल थोड़ी सी कम होती है, और क्योंकि urethra शॉर्ट, शॉर्ट हाइट का होता है और ब्लेडर सीधा डायरेक्ट कनेक्टेड होता है, तो that is the pressure effect basically के, तो वो उसके कारण जो है वो यूरिन को, को जो है वो कम समय के लिए वो रोक पाती है। कि इसलिए आप देखेंगे यूरिनरी, अ, जो हम कहते हैं कि, अ, यूरिन को पास करने की इच्छा होने पर फीमेल्स जो है वो उनके लिए जो है वो उनको लंबे समय रोकना मुश्किल होता है, ठीक है। चलिए तो अभी हम मेल और फीमेल urethra में डिफरेंस यहां पे देखते हैं हमके। तो मेल urethra जो है वो लॉन्ग होता है, फीमेल urethra जो है वो शॉर्ट होता है। मेल urethra की लंबाई जो है वो 18 से लेकर 20 सेंटीमीटर होती है, फीमेल urethra की लंबाई जो है 4 सेंटीमीटर होती है, ठीक है।
मेल urethra जो है वो दो फंक्शन करता है, यूरिनेशन का काम करता है और इजेकुलेशन ऑफ सीमेन, सीमेन को रिलीज करने का काम करता है वो, ठीक है, ठीक है। सीमेन को बेटा हिंदी में कई बच्चे समझ नहीं पा रहे तो मैं कह, कह, कह दूँ आपको, हिंदी में इसको बोलते हैं हम वीर्य, हिंदी में इसको हम वीर्य बोलते हैं हम, ठीक है ना। और याद रखिए वीर्य और शुक्राणु या सीमेन और sperm अलग-अलग चीज होती है। Sperm is a part of the semen के शुक्राणु वीर्य का एक भाग होता है, ठीक है, तो दोनों सिनोनिम नहीं है, ठीक है, क्योंकि सीमेन के अंदर सेमिनल प्लाज्मा भी होता है। तो जो मेल urethra है वो लॉन्ग होता है, 18 से 20 सेंटीमीटर लंबाई का होता है। इसका फंक्शन होता है यूरिन पास करना, ठीक है, और सीमेन को रिलीज करना। और ये क-, क-, जो है वो कर्व, डबल कर्व होता है, मतलब ये कि ये जो है वो बाकायदा जो है वो एक प्रकार से कर्व बनाते, बनाकर जो है वो पहुँचता है कहां पर, अपना ब्लेडर तक के। इसलिए चूँकि इसमें, इसलिए मैंने कहा ना कैथेटर डालना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल मुश्किल होता है। जबकि फीमेल urethra जो है शॉर्ट होता है, लंबाई इसकी 4 सेंटीमीटर होती है और इसका फंक्शन केवल और केवल यूरिन पास करना होता है, ठीक है। फीमेल्स में जो कॉपुलेटरी ऑर्गन है वो डिफरेंट है, ठीक है ना, जो यूरिन पास करने का ऑर्गन है और कॉपुलेटरी ऑर्गन है वो डिफरेंट है। तो मतलब जो वेजाइना है that is different, that is the external, that is the internal. याद रखिए vagina is not external genital, ठीक है, वेजाइना इंटरनल जेनिटलिया का ही भाग होता है, ठीक है, इट्स लाइक ए ट्यूब, ठीक है। तो हम कहते हैं कि फीमेल्स में जो urethra है दैट इज सेपरेट, urethra जो है वो गैमेट को पास करने का फंक्शन नहीं करता है, यहाँ पे गैमेट उसमें नहीं होता है। तो urethra जो है यानी फीमेल्स में जो urethra है वो केवल और केवल जो है यूरिन को पास करने के काम आता है, ठीक है। और ये स्ट्रेट सीधा होता है, इसलिए फोले कैथेटर बोलते हैं इसको, हम जो है वो यूरिनरी कैथेटर बोलते हैं या फोलेस कैथेटराइजेशन बोलते हैं, वो आसान होता है फीमेल्स के अंदर, ठीक है, क्लियर। अब तो now come to the point, what is urethra. NCERT में केवल एक लाइन में urethra को एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इसका मतलब ये नहीं कि एक लाइन से हमारा काम खत्म हो गया। We should know about urethra, क्योंकि ये, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी में कई जगह पर जो इन्होंने एक लाइन लिखी हुई है और उस एक लाइन का मतलब ये कि आपको उसके बारे में जानना है, ठीक है। जैसे माइक्रोबॉडीज है, cell the unit of life में एक लाइन लिखी है, ठीक है, और उसके बारे में आपको पढ़ना तो पड़ता है, कम से कम आपको एक या दो पेज की थ्योरी पढ़नी पड़ती है पूरी उसके लिए, ठीक है। तो इसलिए ये दिमाग में बहुत सारे डाउट उठते हैं जब मैं, जब, जब, जब आप जो बच्चे Biomentors में नए जुड़े होते हैं उनके दिमाग में डाउट उठता है कि अरे यार सर तो बहुत डिटेल पढ़ा रहे, ऐसा तो आता ही नहीं है, वो तो एनसीईआरटी आता है। तो ऐसा मत सोचिए, क्योंकि कारण ये कि जो मैं पढ़ा रहा हूं मुझे अपना काम मालूम अच्छे से के, और मुझे मालूम अच्छे से बेटा कि एग्जाम में किस लेवल तक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना, क्लियर। चलिए तो urethra की हम बात करें बेटा यहाँ पे, तो जो है हमने क्या कहा कि it is a thick walled muscular duct, के ये एक मोटी भित्ति वाला मस्कुलर डक्ट होता है। Longer in male than the female, के ये फीमेल में की तुलना में मेल में अधिक लंबा होता है, ठीक है, ठीक है। तो याद रखिए urethra thick walled muscular duct होता है, इसको हम यूरी, इसको हम जो है वो यूरिनोजेनिटल डक्ट भी कहते हैं, स्पेशली इन मेल, कि कहां पर बेटा, स्पेशली इन मेल, ठीक है, किसमें, मेल में, ठीक है। फीमेल में नहीं बोलेंगे इसको, मेल में बोलेंगे कि मेल में इसको क्या बोलते हैं हम, इसको यूरिनोजेनिटल डक्ट भी कहते हैं, क्योंकि ये कॉमन पैसेज होता है यूरिन के लिए और सीमेन के लिए, ठीक है। और ये इसकी जो ओपनिंग होती है, urethra की जो ओपनिंग होती है, उस ओपनिंग को बोलते हैं हम यूरेथ्रल मीटस बोलते हैं, ठीक है। जो ओपनिंग है ना, ये जो ओपनिंग ऑफ द urethra है, जो urethra की ओपनिंग है ओपनिंग ऑफ urethra, उसे क्या बोलेंगे बेटा, उसको हम बोलते हैं यूरेथ्रल मीटस कहते हैं। क्लियर? देखिए ठीक है, अब क्या देख रहे हैं हम यहाँ पे, अब हम देखिए हमने ये urethra की बात की हमने, और urethra कहाँ होगा, वो पूरी penis की पूरी लंबाई के अंदर जो है urethra मूव करेगा। यदि हम जो है मेल एक्सटर्नल जेनिटालिया की बात करें तो दिस इज दी शाफ्ट के, ये this part is known as shaft of the penis and this is known as the glans of the penis के, and this, this is the scrotum जिसके अंदर टेस्टिस, इसके अंदर जो है वो टेस्टिकल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, क्लियर, ठीक है। तो penis के अंदर यानी जो एक्सटर्नल जेनिटालिया penis है उसके अंदर भी दो हिस्से होते हैं, एक होता है शाफ्ट हिस्सा होता है और आगे वाला हिस्सा थोड़ा सा जो है वो फूला हुआ बल्बस होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ग्लांस बोलते हैं इसको हम, ठीक है, क्लियर। तो देखिए आप, आपको इसमें दिखाई पड़ रहा है, ये, ये आपको दिखाई पड़ रहा है इसमें ये urethra है, इसके अंदर ये urethra है, ठीक है, और penis की पूरी लंबाई के अंदर है ये, ये इसका ओपनिंग है, ओपनिंग को क्या बोला हमने, यूरेथ्रल मीटस, इसको बोला हमने यूरेथ्रल मीटस बोला इसको हमने, यूरेथ्रल मीटस बोला इसको हमने, ठीक है। अब याद रखिए बेटा, penis जो है वो एक प्रकार से हम कहते हैं कि it is the male external genitalia, male external genitalia के, और this helps in the copulation, ठीक है, ये सेक्सुअल संपर्क में, संसर्ग में हेल्प करता है। और penis जो होता है ये बेसिकली हम कहते हैं कि इट इज एक्सटर्नल जेनिटालिया, इसके अंदर गैमेट्स नहीं बनते हैं, this is just a copulatory organ, it helps in the insemination के, इंसेमिनेशन का मतलब होता है मेल गैमेट को फीमेल बॉडी के अंदर छोड़ना, ठीक है, ठीक है, एंड sperm को, सीमेन को फीमेल बॉडी में छोड़ना, that is the process known as the insemination. उसमें penis जो है वो हेल्प करता है। और इसमें हमको स्पेशल टाइप के हमको टिश्यू, हमको जो है टिश्यू देखने मिलते हैं, हम बोलते हैं कार्पस केवर्नोसा बोलते हैं कि ये वो टिश्यू होते हैं जो टिश्यू जो है वो penis का के लिए during the copulation this tissues store the blood. इनके अंदर कैवर्नस का मतलब होता है कैविटी वाले, कैवर्नस का मतलब होता है कैविटी वाले के, तो इनके अंदर कैविटी होती है इसमें कि ब्लड इकट्ठा होता है, और ब्लड के इकट्ठा होने पर ये penis को जो है वो हम कहते हैं कि penis को एक कॉपुलेटरी ऑर्गन के रूप में जो है वो उसको स्ट्रॉन्ग करते हैं, जिससे कि जो है व्यक्ति कॉपुलेट कर पाता है। अदरवाइज नॉर्मली ये फ्लैसिड कंडीशन होता है, जब इसको जो है वो, आ, रिजिड कंडीशन में कन्वर्ट करना होता है, दृढ़ करना होता है, उस समय जो है ब्लड उसमें इकट्ठा होता है, तो वो होते हैं कैवर्नस टिश्यू होते हैं, ठीक है। देखिए आपके हम देख रहे हैं तो सर एक, एक बार इस इमेज को देखो आप, इसमें कि ट्यूनिका वेजाइनलिस क्या चीज है, मैंने आपको बताया, कवरिंग है जो टेस्टिकल्स के आसपास है, के टेस्टिस देख रहे हैं आप, एपिडाइमिस देख रहे हैं, वास डिफरेंस देख रहे हैं आप यहाँ पे के, फिर आप देख रहे हैं इसमें आपको जो है वो सेमिनल वेसिकल दिखाई पड़ रहा है, आपको इसमें प्रोस्टेट दिखाई पड़ रहा है आपको इसमें के, फिर आपको इसमें ब्लेडर भी दिखाई पड़ रहा है, फिर आप देख रहे हैं प्रोस्टेट जो है वो urethra का पहला हिस्सा, फर्स्ट पार्ट ऑफ urethra है, उसको प्रोस्टेट ग्लैंड घेरे हुए है के, ठीक है। तो पिछली क्लास में हमने बीपीएच के बारे में बात किया था, बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी के बारे में बात किया था हमने। फिर हम देख रहे हैं कि urethra कहां जा रहा है, वो बाकायदा जो है वो एक्सटर्नल जेनिटालिया की ओर मूव कर रहा है वो वहां पे, और हम देख रहे हैं कि वहां पे हमने, हमने कहा कि आपको urethra का ओपनिंग भी दिखाई पड़ रहा है, urethra दिखाई पड़ रहा है। और जो आप देख रहे हैं इस penis के अंदर ये जो आप टिश्यू देख रहे हैं, this are the spongy tissue, जो कि वास्तव में जो है वो, आ, ऐसे टिश्यू होते हैं जो ब्लड को रिटेन करते हैं और penis को जो है वो फ्लैसिड से रिजिड होने में हेल्प करते हैं। क्लियर?
मतलब दो प्रकार के टिश्यू हमको देखने मिल रहे हैं इसके। तो मैंने आपसे कहा कि एक, एक टिश्यू ये हो गया, एक टिश्यू के, ठीक है, यानी एक जो है हम कहते हैं कि दो तरह के टिश्यू हमें यहाँ पर देखने मिल रहे हैं जो कि स्पॉन्जी टिश्यू होते हैं। क्लियर, ठीक। चलिए हम देखते हैं इसमें। तो देखो इन टिश्यू के नाम क्या है बेटा, एक है कॉर्पस स्पॉन्जियोसम के, यानी मैंने आपसे कहा कि एक है कार्पस, जैसे मैंने कहा ना ये अंदर वाला जो दिखाई पड़ रहा है हमको, ठीक है, ये ये जो है ये वाला दिखाई पड़ रहा है, इसको क्या बोला, इसको हमने बोला कॉर्पस स्पॉन्जियोसम, ठीक है। और यही आगे जाके जो है ब्रॉड होके बनाता है किसको, ये बनाता है Glans penis बनाता है, ये आगे जाके Glans penis बनाता है, ठीक है। फिर कार्पस केवर-, केवर्नोसा जो है, कार्पस केवर्नोसा क्या होता है, ये, ये जो साइड में दिखाई पड़ रहा है, लेटरल दिखाई पड़ रहे हैं, ये कार्पस केवर्नोसा कहलाते हैं। तो मैं एक दूसरा आपको इमेज दिखाता हूं, ज्यादा बेहतर समझ में इसमें आएगा हमको, ठीक है। यानी penis के इन दोनों टिश्यू को हमने निकाल के अलग-अलग कर लिया। तो हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं जो जो सर, जो लेटरल पोर्शन में प्रेजेंट है वो है कार्पस केवर्नोसा है, जो बीच में है वो कार्पस स्पॉन्जियोसम है, और इसका जो अगला फूला भाग है वो Glans penis कहलाता है, ठीक है, clear. These are the tissue जो कि जो है penis, penis के जो है वो रिजिड होने में ब्लड को इकट्ठा करते हैं और उसमें उसको, तो याद रखिए कि जो जो मेल एक्सटर्नल जेनिटल या penis है उसका जो इरेक्शन है that is a vascular phenomena, वो एक वैस्कुलर फिनोमिना होता है, उसमें जो है वो ब्लड इकट्ठा होता है जिसके चलते जो है वो टिश्यू जो है फ्लैसिड से हार्ड हो जाता है, ठीक है। नाउ penis एक्सटर्नल जेनिटलिया बाहर जननांग होता है, it is the male organ of copulation, ये, ये कॉपुलेशन का सेक्सुअल संसर्ग का मेल ऑर्गन होता है। It is vascular spongy and erectile structure के, ये वैस्कुलर होता है, स्पॉन्जी होता है, इरेक्टाइल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। It is a pendulous organ, pendulous organ का मतलब है कि it is, it is, it is like a hanging position, ये हैंगिंग पोजीशन होता है, it is the pendulous organ के, which is suspended from pubic region to the in front of the scrotum के, ठीक है। जैसे ये scrotum है तो scrotum के आगे जो है वो एक प्रकार से सस्पेंडेड होता है, तो हम उसको बोलते हैं पेंडुलस ऑर्गन कहते हैं। ऑर्डिनरीली इट रिमेन्स फ्लैसिड, के सामान्यतः यह फ्लैसिड होता है, स्मॉल एंड लिम्प होता है, but on sexual arousal it becomes long hard and erect के सेक्सुअल अराउजल पर यह लॉन्ग हार्ड और इरेक्ट आता है, और इसकी एक इरेक्ट penis की जो लंबाई होती है वो 14 से लेके 15 सेंटीमीटर होती है ऑन एन एवरेज के, दैट मे वेरी, ये कंट्री टू कंट्री भी वेरी करता है कि ये पर्सन की अपनी नॉर्मल फिजिकल हाइट से भी वेरी करता है, परंतु ऑन एन एवरेज जो है लंबाई इसकी 14 से लेकर 15 सेंटीमीटर होती है एक इरेक्ट penis की लंबाई, ठीक है। Penis mostly formed by of three cylindrical cord of spongy erectile tissue, important है बेटा के आईएमपी के। penis जो होता है वो बेसिकली तीन सिलेंड्रिकल कॉर्ड से बना होता है जो स्पॉन्जी इरेक्टाइल टिश्यू की होती है, और मैंने आपको बताया ना दो लेटरल होती है, आजू बाजू होती है, कार्पस केवर्नोसम होती है, और एक बीच में होती है वो होती है कार्पस स्पॉन्जियोसम होती है के। तो देखिए इसमें टू ऑफ दिस, तीन में से दो जो होती है वो मोटी थिक होती है और ये पैरेलल पोजीशन मैंने penis के लेफ्ट और राइट साइड में होती है और ये penis का थिक पार्ट बनाती है और उसको इनको बोलते हैं कार्पस कैवर्नोसम कहते हैं। आपको याद रखना है बेटा, कार्पस कैवर्नोसम और कार्पस स्पॉन्जियोसम का संबंध किस चीज से है, तो इसका संबंध है penis सेट के। And these are the erectile tissue होते हैं, स्पॉन्जी टिश्यू होते हैं, ब्लड को इकट्ठा करके ये penis के इरेक्शन में हेल्प करते हैं। दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट, याद रखिए। मैं डीपीएस में आपको इस तरह के क्वेश्चन दूंगा जो एग्जाम में ऑलरेडी पूछे गए हैं, ठीक है। The third smaller cord is known as the corpus spongiosum के। तो corpus cavernosum and corpus spongiosum जो होते हैं penis के स्पॉन्जी इरेक्टाइल टिश्यू होते हैं। कार्पस कैवर्नोसम, कैवर्नोसम जो है लेटरल साइड में होता है, लेफ्ट और राइट साइड में होता है, जबकि कार्पस स्पॉन्जियोसम जो है बीच में होता है और आगे जाके ब्रॉड होकर ये Glans penis को बनाता है। क्लियर, ठीक है। The corpus spongiosum form a bulge and conical structure at the tip of penis. Penis के टिप पर एक बल्ज स्ट्रक्चर आता है, इसको हम Glans penis कहते हैं के। और Glans penis को कवर करने वाली स्किन को बोलते हैं Prepuce बोलते हैं, फॉर स्किन बोलते हैं इसको हम। ये लूज होती है, रिट्रैक्टेबल होती है के, ठीक है, that, that can slip over the glans penis. Glans penis के ऊपर ये स्लिप हो सकती है के, तो रिट्रैक्टेबल होती है, ठीक है, clear.
Hello, everyone. My name is Newton. I hope you are enjoying. Sorry to disturb you in between lecture, but it's important to inform you. You should download Biomentors app from Google Play Store. We need your support, so please take subscription to become an official commando of Biomentors. Bye bye. Continue your lecture.
At the tip of the glans penis a slit like urethral meatus is present के। और Glans penis के टिप पर जो होता है एक ओपनिंग होता है, जो इसे हम यूरेथ्रल मीटस कहते हैं, urethra का ओपनिंग होता है। क्लियर। तो देखो बेटा यहां पे the point to remember is that कि which, which spongy tissue is present inside the external genitalia of male. Male external genitalia में कौन सा स्पॉन्जी टिश्यू होता है, कार्पस कैवर्नोसा क्या होता है, कार्पस स्पॉन्जियोसम क्या होता है, Glans penis क्या होता है, Prepuce या फोर स्किन क्या होता है, ये हमको याद रखना है बेटा, ठीक है, क्लियर। अब जो Prepucial ग्लैंड होती है, प्रीप्यूजियल जो Prepucial ग्लैंड होती है, ये हमको कहां देखने मिलती है, हमें Glans penis के बेस में हमको देखने मिलती है। के यानी जो penis होता है, penis में जहां पर सॉफ्ट और Glans penis जुड़े होते हैं उसको हम नेक ऑफ penis बोलते हैं। के यानी जो penis मैंने कहा ये सॉफ्ट ऑफ द penis है और ये Glans penis वाला हिस्सा है, फूला हिस्सा के, तो इस हिस्से को हम बोलते हैं नेक ऑफ द, इसे बोलते हैं, मैंने जो मैंने, अ, पर्पल से मार्क इसे नेक ऑफ द penis कहते हैं। यहां पर Prepucial ग्लैंड देखने मिलती है और ये ग्लैंड जो होती है कुछ जो है व्हाइट सेबेशियस मटेरियल सिक्रेट करके एंड व्हाइट सब्सटेंस को सिक्रेट करती है, इसको हम स्मेग्मा बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, इसको हम स्मेग्मा बोलते हैं। This material is known as smegma, ठीक है, क्लियर। यानी जो Glans penis है और सॉफ्ट ऑफ penis के बीच में जहां पे ज्वाइंट है दोनों का, जो जहां पे दोनों हिस्से दिखाई पड़ रहे हैं हमें कि यहां से खत्म हुआ सॉफ्ट और ग्लांस हो गया, उसे नेक ऑफ penis कहते हैं। वहां पर हमको Prepucial ग्लैंड देखने मिलती है जो एक व्हाइट सेबेशियस मटेरियल को रिलीज करती है, इसको हम स्मेग्मा कहते हैं, ठीक है।
क्लियर कर दूँ मैं आपको कि स्मेग्मा जो है it, it is very important to clean this, this material. Uh, ड-, ड-, जब कोई व्यक्ति जो है वो अपना पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखता है, व्यक्ति नहाता धोता है, तो, तो he should clean that, that portion, because the smegma ऐसा मटेरियल होता है जिसमें कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, जिसमें कि फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। इसीलिए जो है वो, uh, देखेंगे आप कि कई सारे ने जो, जो, जो ऐसे कंट्रीज हैं जिन कंट्रीज में जो है वाटर की कमी है, जहां पर जो है वो पा-, जो है, अ, वाटर जो है पीने के लिए नहीं है, तो वहां पे जो है सफाई करना मुश्किल होता है, तो वहां पर जो है वो एज ए, अ, जो है देखिए मैं साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से बतला रहा हूं चीज कि वहां पर जो है फिर क्या किया गया कि फोर स्किन को जो है वो, अ, काट दिया जाता है, जिसके चलते जो है वो Glans penis का हिस्सा जो है वो एकदम ओपन होता है, जिसके चलते जो है सफाई करना आसान हो जाता है, ठीक है। तो smegma is a white sebaceous substance जो कि किससे निकलता है, Prepucial ग्लैंड से निकलता है। penis का जो इरेक्शन होता है it is a purely vascular phenomena, मैंने आपसे कहा कि there is no bone inside the penis, only the soft tissues present के। तो erection of penis is a purely vascular phenomena, और इसमें जो है इरेक्शन में जो होता है पैरासिम्पैथेटिक नर्व जो है वो रोल प्ले करती है कि जो पैरासिम्पैथेटिक नर्व होती है S two, S three, S four, they play important role in the erection of the penis के। During intercourse, the sensory cells present in the skin of the glans penis establish the reflexes to induce ejaculation. के व्यक-, जब जो है एक व्यक्ति इंटरकोर्स करता है तो उसके दौरान जो है उसके देखिए everything is controlled by the brain, सब कुछ ब्रेन से कंट्रोल है के। तो पैरासिम्पैथेटिक नर्व जो होती है ये स्टिमुलस को कैरी करती है, जिसके चलते जो है वो, अ, इरेक्शन ऑफ द penis होता है। और जो इंटरकोर्स के बाद में जो इजेकुलेशन होता है, जो सीमेन, सीमेन का बाहर निकलना, के सीमेन का बाहर रिलीज होना इजेकुलेशन कहलाता है। और इजेकुलेशन जो होता है it is a sympathetic process, ठीक है ना, यदि हम नर्वस सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो देखिए आप इरेक्शन जो होता है, अब देखो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं कह रहा हूं आपसे बेटा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो ऑलरेडी एम्स के अंदर पूछा गया है, ऑलरेडी ऑल इंडिया पीएमटी में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो erection of, of penis is a parasympathetic event, ठीक है ना, जबकि इजेकुलेशन जो होता है वो एक सिंपैथेटिक इवेंट होता है। कि इजेकुलेशन का मतलब होता है सीमेन का urethra, यूरेथ्रल मीटर से बाहर निकलना, ठीक है, यानी the throwing of the semen, semen from the urethra, के urethra से सीमेन को बाहर निकाल देना वो इजेकुलेशन कहलाता है। और ejaculation is a sympathetic event and the erection is a parasympathetic event, ठीक है, क्लियर। चलिए तो हमने क्या कहा हमने, और देखिए जब कभी सीमेन को बाहर इजेकुलेट किया जाता है उस समय जो है वो नर्वस सिस्टम क्या रोल प्ले करता है, वो एक साइमल्टेनियस कॉन्ट्रैक्शन करता है मेल, मेल, अ, जेन-, जेनाइटल्स के अंदर, जिसके चलते जो है वो सीमेन को जो है वो फोर्सफुली बाहर निकाल के, एंड सीमेन जो होता है वो ड्रिपिंग डाउन एंड बारीक बारीक बूंद के रूप में नहीं गिरता, बल्कि वो फोर्सफुली उसको बाहर निकल आता है। उसके लिए there is contraction of the rectal sphincter contract करता है, contraction of the muscles around the base of the penis, penis के बेस के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं यहाँ पेट के। फिर Internal urethral sphincter remain contracted. Internal urethral sphincter क्यों कॉन्ट्रैक्टेड होता है? ताकि कहीं ऐसा ना हो कि जो है वो यूरिन बाहर निकल जाए, तो यूरिन को रोकने के लिए जो है इंटरनल, अ, यूरेथ्रल, अ, स्फिंक्टर जो है वो कॉन्ट्रैक्टेड होता है पेट के, और एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर रिलैक्स होता है ताकि इजेकुलेटरी डक्ट से जो सप्लाई आई है उससे सीमेन को बाहर निकाल सके के। And the contraction of the penile urethra, जो urethra होता है वो भी थिक मस्कुलर ट्यूब होता है, मैंने बताया ना urethra भी थिक मस्कुलर ट्यूब होता है, तो मतलब urethra भी कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। रेक्टल स्फिंक्टर जो, जो पास में जो मसल्स प्रेजेंट है वो भी कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, बे-, penis के बेस के मसल्स भी कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जिसके चलते जो है वो सीमेन को फोर्सफुली बाहर की ओर एक्सपेल किया जाता है, ठीक है, क्लियर। अब एनसीईआरटी में क्या लिखा है इसके बारे में? The penis is the male external genitalia. Penis male external genitalia. It is made up of special tissue that helps in the erection of penis to facilitate insemination. के तो देखो एनसीईआरटी में एक लाइन लिखा। अब हम ये भी समझ गए कि एनसीईआरटी ने बोला है कि स्पेशल टिश्यू, तो स्पेशल टिश्यू क्या होते हैं? कार्पस कैवर्नोसा होते हैं, कार्पस जो है वो स्पॉन्जोसम होते हैं के, ठीक। फिर तो हमने क्या किया, हमने एक एक चीज को ध्यान से पढ़ लिया। हमने जो एनसीईआरटी में एक लाइन के अंदर उन्होंने चीजों को छुपा के रखा, हमने उसको साफ साफ पढ़ लिया उसको हमने, ठीक है। फिर the enlarged end of penis is called glans penis, is covered by a loose fold of skin called the foreskin और prepuce भी कहते हैं इसको हम, prepuce के prepuce word exam में पूछा जाता है, ठीक है, क्लियर। तो ये हमको बेटा याद रखना है, तो ये एनसीईआरटी के अंदर लिखा हुआ है, क्लियर, ठीक है। देखो बेटा दिस ऑल इज Biology, ठीक है ना। तो यहां पर बहुत देखिए क्या होता है कि इस जब मैं, मैंने मेरा पिछला अनुभव, इसलिए मैं बार बार ये चीजें बोलता हूं कि स-, कि कुछ लोगों को जो है ऐसा लगता है कि sir, uh, why, why we should discuss this things in so detail के एक्चुअली बेटा we are, uh, we are learning biology, we are uh, we are training our self for the NEET examination के। और ये जो, जो इन्फॉर्मेशन है ना, ये आपको बता दूं मैं, ये इन्फॉर्मेशन है कि अभी आपने अच्छे से पढ़ लिया ना तो ये आपको पूरे, पूरे मेडिकल कॉलेज में हर जगह काम आएगी। इसलिए you should have be very clear about fundamental के, specially in case of human physiology आपको एक एक चीज साफ साफ पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो आप देखिए हम समझ गए स्पेशल टाइप के जो टिश्यू है, हमने क्या बोला, हमने कहा कि जो है हमको क्या दिखाई पड़ा स्पेशल टिश्यू के होते हैं, तो कार्पस कैवर्नोसम है, ये कार्पस स्पॉन्जियोसम है। ध्यान से देखिए, यानी हमने क्या किया, ट्रांसवर्स है ना, हमने penis का ट्रांसवर्स सेक्शन देखा हमने, तो हमें दो लेटरल कॉर्ड के लेटरली जो दिखाई पड़ रहे हैं, जो थिक है, प्रोमिनेंट है, वो क्या है, वो कार्पस कैवर्नोसा है के, और बीच में जो दिखाई पड़ रहा है वो क्या है, वो कार्पस स्पॉन्जियोसम है, जो आगे जाके Glans penis में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो अब हमने क्या किया बेटा, हमने सारे ने साथ देखो बार बार मैं आपको इमेज दिखाता हूं ताकि ये लेवलिंग के लिए जब आपको डायग्राम आए तो आप इसको लेवल ठीक से कर पाए बेटा, क्लियर, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए ना, अब हम सारी, अब देखियो सारी जो ग्लैंड्स दिखाई पड़ रहे हैं कि, कि हमने क्या देखा, scrotum को देखा हमने यहाँ पे, कि हमने क्या देखा बेटा, हमने जो है वो, अ, यूरिनरी ब्लैडर को देखा, हमने जो है वो प्रोस्टेट urethra को देखा, प्रोस्टेट वाले पार्ट को देखा जो प्रोस्टेट urethra का पार्ट घिरा हुआ है उस सेट के, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड को देखा हमने यहाँ पे के, फिर हमने क्या देखा, हमने urethra का जो है वो यूरेथ्रल मीटस को अगले वाले भाग को देखा हमने के, फिर penis के कार्पस कैवर्नोसा है, हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं ये पोजिशन टिश्यू के corpus cavernosa and corpus spongiosum जो penis के अंदर प्रेजेंट है, उन हम इरेक्टाइल स्पॉन्जी टिश्यूज को यहां पर हम देख रहे हैं इमेज के अंदर, ठीक है ना। जब जो है नॉन इरेक्ट कंडीशन में penis होगा तो इस प्रकार के टिश्यू हमको उसमें इस प्रकार से टिश्यू हमको दिखाई पड़ेंगे उसके अंदर, ठीक है, ठीक है। जब, जब इसके अंदर ब्लड इकट्ठा होगा तो जो है ये penis को इरेक्ट करने में हेल्प करेगा। अब एक बात तो बताऊं, जो डायबिटीज के पेशेंट होते हैं, जो डायबिटीज के पेशेंट होते हैं जिनको लंबे समय से डायबिटीज होता है या जिनको जो है वो सीवियर हाइपरटेंशन होता है, ठीक है, ऐसे लोगों में ऐसा देखा गया है कि they are facing the problem of erectile dysfunction, के उनमें इरेक्शन में प्रॉब्लम होती है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है। And why this erectile dysfunction happens, क्योंकि क्या होता है कि जो डायबिटीज के कारण जो ब्लड होता है, ब्लड के अंदर शुगर का लेवल बढ़ जाता है, और शुगर का लेवल बढ़ने के कारण क्या होता है कि ब्लड की डेंसिटी बदल जाती है, और ब्लड की डेंसिटी बदलने पर जो कैवर्नस साइनस है, जो जिसके अंदर जो, अ, स्पॉन्जी टिश्यू में जो ब्लड इकट्ठा होता था, पहले क्या था, पहले क्या था, ब्लड था थिन, ब्लड में शुगर कम था तो ब्लड बिल्कुल वाटर के समान थिन ब्लड, ब्लड, ब्लड था, तो जल्दी से वो कैवर्नस साइनस को भर दिया करता था वो, और रहता था रिटर्न उसका, तो उससे एक प्रॉपर इरेक्शन मेंटेन रहता था। लेकिन जब डायबिटीज हुआ तो उससे शुगर का लेवल बढ़ गया, तो शुगर की डेंस के लेवल बढ़ने से ब्लड की डेंसिटी बढ़ गई। इसके चलते क्या होता है कि साइनस को भरने में वक्त भी लगता है, और वो साइनस में जो, जो भी स्फिंक्टर वहां पर ब्लड को रोक के रखते हैं वो स्फिंक्टर भी प्रॉपर काम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ब्लड की थिकनेस बढ़ चुकी है वहां पे। इसीलिए जैसे मैं डायबिटीज का प्रैक्टिस करता हूं तो मैं आपको बता दूं, मैं ये बिल्कुल ट्रुथ है कि मेरे पास जो पेशेंट आते हैं, मैं स्पेशली मेल पेशेंट के 40 से 50% मेल पेशेंट केवल इसलिए आते हैं कि they are facing the problem of erectile dysfunction. और जब वो किसी डॉक्टर को कंसल्ट करते हैं, डॉक्टर उनका बोलता है, शुगर चेक करता है और बोलता है भैया तुम डायबिटीज वाले डॉक्टर को जाके दिखाओ, जब ये शुगर कंट्रोल होगा तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन का प्रॉब्लम अपने आप से सॉल्व हो जाएगा, और ऐसा होता है। ठीक है, चलिए ठीक, तो चलिए हमने देखा ये बात, बात किया हमने मेल सेक्स ऑर्गन के बारे में बात किया के। फिर सर्कमसीजन का मतलब क्या होता है? सर्कमसीजन का मतलब होता है कि जो, अ, जो Glans penis के ऊपर का जो फोर स्किन है, जो Prepuce है, उसको, उसको रिमूव कर देना, that is known as the circumcision के। तो सर्कमसाइज, अ, मेल जेनिटालिया का मतलब होता है कि Prepuce या फोर स्किन को उससे रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं कि what is सीमेन, क्योंकि हम बहुत देर से बात कर रहे हैं कि सीमेन रिलीज होता है। अब सीमेन का कितना अमाउंट होता है, सीमेन में क्या-क्या होता है, ये हमको पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक बार के इजेकुलेशन में यदि हम बात करें, एक बार के इजेकुलेशन में Two to five M L of जो है वो सीमेन बाहर रिलीज होता है, ठीक है, it is two to five M L के दो से पांच एम एल सीमेन जो है वो रिलीज होता है, ठीक है। और ये एक तरह का एल्कलाइन विस्कस फ्लूइड होता है, इसका पीएच सेवन पॉइंट फाइव होता है, इंपॉर्टेंट है, इसका पीएच सेवन पॉइंट फाइव होता है। एक बार के इजेकुलेशन में टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड मिलियन sperm रिलीज होते हैं, कि कितना, टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड मिलियन sperm, मिलियन, ठीक है, एक मिलियन दस लाख के बराबर होता है, एक मिलियन टेन लाख होता है, ठीक है। तो आप सोच लीजिए कि करोड़ों की संख्या में जो है sperm रिलीज होते हैं, ठीक है। तो एक बार के इजेकुलेशन में टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड मिलियन sperm जो है वो एक इजेकुलेशन में रिलीज होते हैं। और सीमेन किस किस से मिलकर बना होता है, सीमेन में होता है सेमिनल प्लाज्मा होता है और sperm होता है उसमें, ठीक है। याद रखिएगा नाइंटी से लेकर नाइंटी फाइव परसेंट सेमिनल प्लाज्मा होता है, फाइव से लेकर टेन परसेंट तक उसमें sperm होता है, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि यदि एक मेल को की नॉर्मल फर्टिलिटी है, एक मेल, याद रखिएगा इनफर्टिलिटी हमारे इंडिया में बड़ा गलत कॉन्सेप्ट है कि लोग कहते हैं कि इनफर्टिलिटी का कारण यदि बच्चा नहीं हो रहा है तो फीमेल में कोई प्रॉब्लम है। आप मैंने मैंने ऐसे कई जो है वो आ, आपको बताऊं, ऐसे बुद्धिमान देखे मैंने कई कि उनके पांच पांच छह छह साल से बच्चा नहीं हो रहा है और बड़े परेशान, वो इस डॉक्टर को दिखाए उसको दिखाए, डॉक्टर चेक करे, बोले भैया आप वाइफ को तो आपकी सब कुछ ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इनको। जब और वो हमारे पह-, परिचित थे तो वो मुझे कभी बताया तो मैंने बोला अभी तुमने अपने आप को चेक कराया, उन्होंने कहा नहीं नहीं मेरे को क्या प्रॉब्लम है, आई एम मैं तो बिल्कुल ठीक हूं, I am okay, no problem, मेरा हेल्थ का कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वर्कआउट भी करता हूं, ये भी करता हूं, वो भी करता हूं। के मैंने कहा भाई एक बार चेक कराने में क्या जाता है। जब उन्होंने अपना जो है वो सीमेन का जांच कराया, सीमेन एनालिसिस कराया, तो मालूम चला कि उनके जो इस, जो sperm है उन sperm में से अधिकांश sperm ऐसे जिनका जो है टेल वाला पोर्शन जो है वीक है, टेल वाला पोर्शन मोटिलिटी कम है, उनकी मूवमेंट कम है उनका, और कई sperm ऐसे जो कि डिफॉल्टेड या जो प्रॉपरली फॉर्म sperm नहीं है के, तो फिर उनको जो है कुछ विटामिन सप्लीमेंट्स दिए गए, कुछ मेडिसिन दिए गए उनको के, उसके बाद जो है वो जाके फिर जो है वो कुछ समय के बाद वो फाइनली उनके घर में बच्चा हुआ के। तो कई बार क्या होता है कि हमारे यहाँ मिसकंसेप्शन है कि जैसे ही इनफर्टिलिटी का इश्यू हो गया तो फीमेल दोषी है उसके लिए, जबकि ऐसा नहीं, मेल और फीमेल दोनों में फॉल्ट हो सकता है, ठीक है। अब यदि नॉर्मल male fertility की बात करें तो उसके लिए जरूरी है कि जितने भी sperm, यानी जो टू हंड्रेड से थ्री मिलियन sperm एक इजेकुलेशन में बाहर निकल रहे हैं, उनमें से कम से कम सिक्सटी परसेंट sperm नॉर्मल होना चाहिए। नॉर्मल sperm का मतलब है उसका प्रॉपर हेड हो, प्रॉपर नेक हो, प्रॉपर टेल हो, टेल टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, हेड डैमेज नहीं होना चाहिए, यानी नॉर्मल sperm, नॉर्मल मॉर्फोलॉजी का sperm कम से कम सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, यानी टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड मिलियन sperm में से कम से कम सिक्सटी परसेंट sperm जो है नॉर्मल मॉर्फोलॉजी के होना चाहिए, नॉर्मल शेप के होना चाहिए उनके। और फोर्टी परसेंट sperm ऐसा होना चाहिए जो हाई मोटिलिटी शो करते हो, जिनका मूवमेंट, जो जिनका फ्लैजिला तेजी से मूव करता हो, जो तेजी से मूव कर सकते हो, उनके विगरस मोटिलिटी बोलते हैं, मतलब जो तेजी से मूव करने की क्षमता रखते हो। यदि फोर्टी परसेंट से कम होंगे तो जो है वो फर्टिलाइज करने की पॉसिबिलिटी काफी कम हो जाएगी इनके। तो इसका मतलब ये कि नॉर्मल फर्टिलिटी के लिए ये दोनों पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे गए।
नॉर्मल फर्टिलिटी के लिए नॉर्मल sperm जो है एटलीस्ट एक बार के इजेकुलेशन में एटलीस्ट 60% sperm जो है नॉर्मल होना चाहिए और तकरीबन 40% sperm जो है विग्रस मोटिलिटी के होना चाहिए, जो तीव्र, तीव्र, तीव्र गमन करने वाले होना चाहिए, ठीक है। फिर सीमेन के अंदर 60% के आसपास जो सिक्रेशन है वो सेमिनल वेसिकल का होता है, 30% के आसपास सिक्रेशन जो है प्रोस्टेट का होता है और 10% के आसपास सिक्रेशन जो होता है वो sperm का होता है, वास डिफरेंस का होता है, बल्बोयूरेथ्रल होता है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमें दिमाग में, ये एनसीईआरटी का आंकड़ा हमें दिमाग में रखना है, ठीक है। तो मैंने कहा ना कि यदि प्योरली आप sperm की बात करोगे तो it is very from 5 to 10%, ठीक है ना। तो हमने क्या कहा कि सीमेन के अंदर जो है वो सेमिनल वेसिकल सबसे अधिक कंट्रीब्यूट करते हैं 60% तक के, और 30% प्रोस्टेट का सिक्रेशन होता है और 10% के आसपास जो है sperm, वास डिफरेंस का सिक्रेशन और बल्बोयूरेथ्रल सिक्रेशन होता है मिलाकर। क्लियर। अब क्वेश्चन ये उठता है कि जो सीमेन है वो फ्रॉथी मिल्क है, मिल्क है व्हाइट, वो जो है क्रीम कलर का, मिल्क के समान कलर का दिखाई पड़ता है, तो why there is milky appearance of semen? तो याद रखिएगा सीमेन का जो मिल्की अपीयरेंस है वो प्रोस्टेट के सिक्रेशन के कारण होता है। अब ये सब एनसीईआरटी में नहीं है और इस लेवल की इंफॉर्मेशन एग्जाम में कई बार पूछ ली जाती है बेटा, तो हमारे पास बाद में ये का, ये का, कहानी नहीं होना चाहिए सुनाने को कि अरे यार पता नहीं कहां से पेपर आ गया, ठीक है। तो ये सब कहानी है बाद का तर्क। आप देखो बेटा, बाद में आप कुछ भी एग्जाम देने के बाद कुछ भी आप बोलते हो अरे पेपर ऐसा था, पेपर नहीं, मैं कहता हूं एग्जाम इज एग्जाम, पेपर कैसा भी था आपको कर कर आना है, मतलब कर कर आना है, फोड़ कर आना मतलब फोड़ कर आना है, के नो इफ नो बट, क्या there is no question in war कि भाई वॉर है तो जीतना है, बस इतनी सी बात, सिंपल सी बात है के। तो कहने का मतलब ये है कि आपको ये जो बेसिक, और इसको बता दूं आपको, ये कोई ऐसा नहीं कि मैं बहुत डिटेल में जाके बता रहा हूं कि ये सब बेसिक्स है, ये सब बेसिक है। दैट, और, और आपको बता दूं मैं, कोई एनसीईआरटी में जो है इसको उन्होंने बहुत थोड़े से में लिख के खत्म कर दिया, लेकिन आप कोई भी टेक्स्ट बुक को पढ़ेंगे, आप चाहे कोई भी आप रेफरेंस बुक पढ़ेंगे, टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे आपके, और इवन मैं कह रहा हूं आपसे यूपी बोर्ड का Biology का बुक पढ़ेंगे आप, महाराष्ट्र का पढ़ेंगे, तो आपको डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी उसके अंदर के, दैट इज प्रेजेंट देयर। तो हमको ये इस लेवल तक पढ़ना पड़ेगा बेटा, इसलिए बिल्कुल भी जो मैं, मैं बार-बार इसलिए करता हूं ताकि आपका भरोसा डिग ना जाए, ठीक है, क्लियर, और वो आपको रखना पड़ेगा। सिंपल सी बात है कि आपके, आपकी सफलता Biomentors की सफलता है, मेरी सफलता है, ठीक है, आपके पेरेंट्स की सफलता है, तो उसके लिए कोई भी चांस हम लेना नहीं चाहेंगे, ठीक है। तो we, we, we will be happy to go little beyond the border, ठीक है, उससे जाना, हम थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट करेंगे, हम भी खुद कंफर्ट जोन के अंदर नहीं रहेंगे, ठीक है। कंफर्ट जोन के अंदर हो तो 4 क्लास में हम चैप्टर पूरा कर दें, ये सेम चैप्टर को हम क्रैश कोर्स में एक लेक्चर में पूरा करते हैं, एक लेक्चर 1.5 घंटे के एक लेक्चर में पूरा चैप्टर पूरा करते हैं, तो कुछ तो फर्क होगा यार।
अंडरस्टैंडिंग का फर्क है, समझने का फर्क है। कई लोगों को लगता है बहुत तेज सर, और सर इतनी क्लास हो गई, जल्दी करो जल्दी करो। अरे क्या एग्जाम जब होगा, एग्जाम दूर है अभी, चिंता मत कीजिए, ठीक है, आपका एग्जाम है ना, अभी आपको जो है पूरा फोकस करना समझने पे। बाकी किताबों में तो सब लिखा है, आप 3 दिन में पढ़ लीजिए उसको, रट लीजिए चैप्टर को, चलिए जाइए, काम नहीं बनेगा बेटा उसे, क्या है ना। We are, why you are here in Biomentors, it is a platform for understanding कि your concept should be very very clear है। जिंदगी में एक बार Biology यहां से पढ़ने के बाद लाइफ में कभी आपको जो है वो दोबारा Biology की बुक उठा के नहीं देखना पड़ेगा। यू विल बिकम इन, आप अपने आप में एक एनसाइक्लोपीडिया बन जाएंगे, इतना आपको दिमाग में इंफॉर्मेशन आ चुकी होगी कि you will get everything clear. के मेरे जितने बच्चे जो यहां पढ़े हैं Biomentors में, जब वो एमबीबीएस के लिए पहुंचते हैं फर्स्ट ईयर में, most of the student perform very well in the human physiology, in medical biochemistry, few of them achieve gold medal also, ठीक है ना, क्लियर। चलिए तो अभी हम बात करते हैं इसमें, मैंने कहा कि जो सीमेन का जो मिल्की अपीयरेंस है वो क्यों होता है, प्रोस्टेट के सिक्रीशन के कारण होता है के, और इसकी जो विस्कोसिटी है, जो उसका गाढ़ापन होता है, वो किससे होता है, वो सेमाइनल वेसिकल के सिक्रीशन से होता है के। एंड जो मिल्की अपीयरेंस है वो प्रोस्टेट के सिक्रीशन के कारण है, जो इसका गाढ़ापन है, जो इसका विस्कोसिटी है, वो सेमाइनल वेसिकल के सिक्रीशन के कारण होता है, ठीक है। फिर seminal plasmin antibiotic discovered from semen, एक एंटीबायोटिक भी जो है वो सीमेन से खोजा गया जिसको सेमाइनल प्लाज्मिन कहते हैं, और ये वेजाइना के बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करता है ताकि वो वेजाइना के बैक्टीरिया सीमेन को खराब ना कर दें। के अब देखिए कि प्रकृति में कितना अद्भुत अरेंजमेंट है कि सीमेन के अंदर एक एंटीबायोटिक होता है ऑलरेडी, इसको सेमाइनल प्लाज्मिन कहते हैं। ये वेजाइना के बैक्टीरिया जो सीमेन को खराब कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, उसको, उसको वो वहां खत्म करता है। ठीक, male is male with less than 35 million sperm per ml sterile के, यानी एक मेल जिसके बच-, जो, जो संतान उत्पन्न करने में सक्षम नहीं है, जो इसको हम बोलते हैं स्ट्राइल मेल है, तो उसके म-, का, का मतलब ये नहीं कि उसके पास में जो sperm नहीं है, कि उसके पास sperm का संख्या प्रेजेंट है लेकिन वो कम है, के हैविंग द 30, जिसके, जिस मेल में 35 मिलियन sperm पर एमएल के एक बार के इजेकुलेशन में कितना निकलता है, टू टू फाइव एमएल निकलता है, टू टू फाइव एमएल सीमेन निकलता है। तो मतलब एक एमएल में 35 मिलियन से कम यदि sperm होंगे तो संतान उत्पन्न नहीं हो पाएगी, वो मेल स्ट्राइल होगा इसमें, ठीक है, क्लियर। एक बार सीमेन इजेकुलेट होने के बाद में उसको जो है वो 24 आवर में उसको रिप्लेस कर जाता है, जो नया बन रहा होता है उसको वहां पर उसकी जगह पर शिफ्ट कर दिया जाता है, ठीक है। Semen coagulates immediately after ejaculation, ejaculation होने के बाद में सीमेन इमीडिएटली कोगुलेट होता है, और मैंने आपको बताया ना इसके लिए फाइब्रिनोजन प्रोटीन इसके अंदर प्रेजेंट है, कैल्शियम आयन इसके अंदर प्रेजेंट है, जो इजेकुलेशन में हेल्प करता है। पहले भी बात कर चुके हैं इस बारे में हम, है ना, ठीक है, ठीक।
चलिए अब स-, कुछ इंपॉर्टेंट नोट लिख लेते हैं बेटा आपके, इंपॉर्टेंट नोट आईएमपी है। Seminal vesicle are also known as uterus, uterus masculinus के इंपॉर्टेंट है, बीएचयू पीएमटी में पूछा गया, एएफएमसी में पूछा गया बेटा, एम से पूछा गया के। तो what is the uterus masculinus? तो यूटेरस मस्कुलिनस जो होता है सेमाइनल वेसाइकल को हम बोलते हैं यूटेरस मस्कुलिनस भी कहते हैं इसको हम के। सरकमसीजन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ Prepuce और fore skin of the penis के, penis की फोर स्किन या Prepuce को हट-, निकाल देना, हटा देना, सर्जिकली हटा देना, इसे सरकमसीजन कहते हैं के। इमिशन का मतलब क्या होता है? Emission refers to the movement of semen into the urethra के जब सीमेन urethra के अंदर मूव करता है उसको हम इमिशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? हम इमिशन कहते हैं। तो इमिशन का मतलब है सीमेन का movement into the urethra, urethra में जब सीमेन एंटर करता है उसे हम इमिशन कहते हैं। के इजेकुलेशन का मतलब क्या होता है? दोनों वर्ड अलग अलग। Ejaculation refers to the forcible expulsion of semen from the urethra out of the penis के जब यू-, जब penis के, जब penis से urethra से penis में urethra से फोर्सफुली सीमेन को बाहर निकाला जाता है उसे हम इजेकुलेशन कहते हैं। तो इजेकुलेशन का मतलब क्या होता है? Forcible expulsion of semen from urethra out of the penis, ठीक है। अब ये जो टर्मिनोलॉजी एग्जाम में पूछी जाती है बेटा, ओलिगोस्पर्मिया क्या होता है? लो sperm काउंट, के किसी व्यक्ति का sperm काउंट सीमेन में कम होता है, लेस देन 20 मिलियन पर एमएल होता है, उसे हम ओलिगोस्पर्मिया कहते हैं। के ओलिगोस्पर्मिया का मतलब क्या होता है? Low sperm count in semen, semen में sperm काउंट का कम होना जो कि 20 मिलियन पर एमएल से कम होता है, ठीक है। Very very IMP, level of enzyme acid phosphatase is used in diagnosis of prostate cancer के प्रोस्टेट कैंसर के केस में प्रोस्टेट का साइज बढ़ जाता है और उस समय जो है वो एसिड फॉस्फेटेज एंजाइम का भी लेवल ब्लड के अंदर बढ़ने लगता है। याद रखना, वेरी वेरी आईएमपी के यानी एंजाइम एसिड फॉस्फेटेज जो होता है इसके लिए इसका इस्तेमाल करते हैं हम जो है वो प्रोस्टेट कैंसर की डायग्नोसिस में। यदि बॉ-, बॉडी में एसिड फॉस्फेटेज का लेवल बढ़ा हुआ दिख रहा है, इसका मतलब प्रोस्टेट ग्लैंड का साइज बढ़ चुका है, प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो इस एंजाइम को बड़े मात्रा में प्रोड्यूस करती है, ठीक है, क्लियर। तो डॉक्टर शक करते हैं तो प्रोस्टेट का कैंसर हो सकता है, तो उसके बाद फिर प्रोस्टेट को जो है वो सोनोग्राफी की जाती है, जांच की जाती है उसकी और साइज पता लगाया जाता है और उसके कई, कई केसेज में फिर उसको ऑपरेट करके बाहर निकाल दिया जाता है। What is the meaning of impotence के नपुंसकता या इंपोर्टेंस का मतलब है inability to achieve an erection in penis to complete the sexual intercourse के, यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान यदि penis जो है वो इरेक्ट नहीं हो पा रहा properly, that is known as the impotence के, इसको हम इंपोर्टेंस कहते हैं के। दैट में भी मैं, मैंने कहा ना वेस्कुलर रीजन बहुत सारे इसके हो सकते हैं, कई सारे इसके पैथोलॉजिकल कारण हो सकते हैं, तो उस पर कभी बाद में हम जब, जब डिजीज वाला पार्ट पढ़ेंगे इसी चैप्टर के एंड में तब हम उस पर बात करेंगे हम, ठीक है। फिर What is the meaning of sterility? Inability of sperm to fertilize an ovum. के what is the meaning of sterility का मतलब क्या है कि जो sperm है वो ओवम को फर्टिलाइज करने में सक्षम नहीं है, ठीक है, या तो sperm नहीं बन पा रहा है, बन रहा है तो वो ओवम को फर्टिलाइज करने में सक्षम नहीं, उसे हम स्टरिलिटी कहते हैं। तो इंपोर्टेंस और स्टरिलिटी अलग चीज के इंपोर्टेंस में व्यक्ति जो है वो उसके अंदर हो सकता है सीमेन और sperm सब कुछ नॉर्मल हो, लेकिन वो सेक्सुअल इंटरकोर्स करने में सक्षम नहीं है, वो उसे इंपोर्टेंट बोलेंगे, इंपोर्टेंस बोलेंगे उसको हम के। और स्टरिलिटी में क्या है कि वो सेक्सुअल इंटरकोर्स व्यक्ति कर सकता है लेकिन उसका sperm जो है वो ओवम को फर्टिलाइज करने में जो है सक्षम नहीं है, ठीक है। What is the meaning of ADAM? ADAM का मतलब होता है androgen deficiency in ageing male के, इसे मेल मीनोपॉज कहते हैं। के जो ओल्ड एज के लोग होते हैं, 60 65 प्लस लोग होते हैं, उनमें कई बार एंड्रोजन का लेवल धीमे धीमे बॉडी में कम होने लगता है और उसके चलते उनमें जो है वो कुछ पर्टिकुलर साइकोलॉजिकल चेंजेस हमको देखने मिलते हैं, तो इसे हम मेल मीनोपॉज कहते हैं। हाइड्रोसील का मतलब क्या होता है? जब टेस्टिकल्स के अंदर एबनॉर्मल अमाउंट ऑफ फ्लूइड इकट्ठा होता है, scrotum का साइज बढ़ जाता है, उसे हम हाइड्रोसील कहते हैं। कि ये सब छोटे-छोटे टर्म है बेटा और रैंडमली एग्जाम में पूछे जाते हैं, रैंडमली एग्जाम में पूछे जाते हैं और हमें लगता है कहां से क्वेश्चन आ गया, तो एक्चुअली ये क्वेश्चन को हमें जब मैंने कहा ना आपसे पहले कि हमें सब तरह की संभावनाओं के लिए तैयार रहना है, ठीक है, because we are learning here three for 360 out of 360। तो मैंने क्या कहा आपसे, हाइड्रोसील का मतलब क्या होता है? टेस्टिकल्स में एबनॉर्मल फ्लूइड का इकट्ठा होना, scrotum का साइज कई गुना बढ़ जाता है, ठीक है। फिर सीमेन का पीएच क्या है, मैंने आपको बताया कि स्लाइडली एल्कलाइन होता है सीमेन, 7.35 से लेकर 7.5 जो है वो सीमेन का पीएच हो सकता है, ठीक है ना। चलिए अब बिल्कुल आखिर में आपके लिए क्वेश्चन है ये कि आपको, अब देखो मैं पहले भी पूछ चुका, इस बार फिर से आपको बताना है 1 2 3 4 5 को लेवल करके बताइए ये क्या है, कि 1 2 3 4 5 क्या है, आप इनको बताइए कि आपको बताना है 1 2 3 4 5 की लेवलिंग प्रॉपरली करके आपको बताना है, ठीक है। क्लियर? स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आंसर चाहिए मेरे को बेटा, क्लियर, ठीक है। चले तो देखो यहां पर हमने क्या बात किया, हमने अब जो है वो मेल सेक्सुअल, अ, reproductive system के बारे में हमने देखा है यहाँ पे। अब एक काम करेंगे, इसमें हम, हम जो है वो थोड़ा सा, अब देखिए बट ऑब्वियसली बात है, हमें लगता है कि इसके बाद शायद सर फीमेल वाला सिस्टम पढ़ाएंगे, लेकिन नहीं, अभी हमने चूंकि यहाँ पे तमाम ग्लैंड्स को पढ़ा है, हमने तमाम हमने सिक्रीशंस को पढ़ा है, हमने, हमने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को देखा है, तो बेहतर होगा कि हम अभी थोड़ा सा एनसीईआरटी का सीक्वेंस हम चेंज करेंगे, हम थोड़ा सा मेल गैमेटोजेनेसिस को यहीं पर पढ़ लेंगे ताकि यहाँ पे हमारा काम खत्म हो जाए, ठीक है। तो मेल पार्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा, देन उसके बाद हम female reproductive system को पढ़ेंगे और फिर हम वहां पे मेंस्ट्रुअल साइकिल को देखेंगे, फिर हम वहां पे देखेंगे कि कैसे ओवम बनता है उसको देखेंगे, देन उसके बाद हम फर्टिलाइजेशन पर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल सब रखिए और बिल्कुल समझते चलिए, क्योंकि इस पे बेटा बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। मैंने आपको कहा ना कि ये वैरायटी ऑफ क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा जाता है और ये one of the fundamental chapter में से एक है NEET के लिए, ठीक है। चलिए तो पढ़ते रहिए बेटा, मेहनत करते रहिए, ऑल द बेस्ट।
Hi. To become an official commando of Biomentors, join us at www.biomentors.online. Here you can solve daily practice papers, an online test. You can download performance enhancement sheets. You can track your progress. You can interact with other fellow commandos. Join us and prepare yourself. It's a commando training for your success. Download Biomentors online app from Google Play Store.